महक उठी है फजा पैरहन की खुश्बू से चमंदिलों का खिलाने को ईद आई है चमंदिलों का खिलाने को ईद आई है मुहमद असदुल्ला दौरा लिखी ये शायरी क्या खूब है नमस्कार सच्रीकाल आदाव गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग एंड हलो माई दियर फ पैसों रमजान के बाद ये ईद कितनी सारी खुशियां उम्मीदें उल्लास और भाईचारे का संदेश लेकर आती है और भी कुछ लाती है बताईए क्या भै मुझे तो खीर और शीर खुर्मा बहुत पसंद है और ईद का मैं इसलिए इंतजार करती हूं पर समस्या ये है कि मेरे आस पास मेरा कोई दोस नहीं जो कि मुझे सिवया या शीर खुर्मा खिला सके तो मैं बहुत मिस करती हूँ आप सभी प्लीज अपने अपने घरों में एक एक स्पुन तो ज़रूर मेरे नाम की खा लीजेगा है ना मुझे मिल जाएगी तो हमेशा की तरह मैं भूमी पूजा इस बार भी इत के आसर पर एक बहुत ही खुबसुरत कविता लेकर आप सब के सामने प्रस्तोत हूँ जो कि डॉक्टर रूप चंद्रशास्त्री मयंग जी द्वारा लिखी गई है चांद दूज का देखकर जागी है उमीद गले मिले सब प्यार से कहें मुबारक इद मोमिन को संदेश ये देते हैं रमजान नेकी और खुलूस का मौला का फरमान जर्रे जर्रे में बसा राम और रहमान जर्रे जर्रे में बसा राम और रहमान मर्म बताते धर्म का गीता और कुरान सारे प्राणी धरा के इश्वर की संतान सारे प्राणी धरा के इश्वर की संतान खुद जिसके आदेश पर चलता सकल जहान बंधन में रहता नहीं खुदा और भगवान सभी पोथी धर्म की सारी पोथी धर्म की करती है ताखीद जिसके मन में प्यार है उसके सभी मुरीद दुनिया के बाजार में सौदा खरा खरीद लाते हैं उनलास ये होली क्रिसमस एद मजभ चाहे कोई हो करना सब का मान भाई चारे से बने अपना देश महान चाहे कुछ भी नाम दो देशकाल अनुरूप मकसद केवल एक है अलग अलग है रूप तो दोस्तों अपने आसपास खुशियां फैलाते रहिए चाहे कोई भी धर्म हो किसी के भी तेवहार हो सभी का मान रखे सम्मान करे और धेरों मिठाईया माते कुछ समय है आप सभी के लिए प्लीज खृपा करके अपना मैसेज लेकर जरूर मुझे जॉइन करिएगा और फिर से नमशकार सभी को आशा है आप सबकी इद बहुत अच्छे से गुजरेगी और हम भी आपके साथ बहुत अच्छे से इद मनाएंगे सभी को धेरो प्यार धेरो खुशिया और इद मुबारक जी इद मुबारक जे हिंद